जब मैसिव न्यूज आती है एकदम सडनली आती है। आज इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट ईडी ने वो स्कैम जिसके लिए Republic TV, Arnab Goswami, India Today, अलग-अलग नाम आ रहे हैं, राइट? और, अ, किस तरह एक प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई थी, और आप और मेरा तो शुरू से मानना है कि इसका अर्नब से कोई लेना देना नहीं है। उस केस के अंदर इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट ने एक केस दर्ज कर लिया है। ये इंपॉर्टेंट क्यों है, ये अहम क्यों है, ये वाइटल क्यों है? क्योंकि अब सेंट्रल एजेंसी पूरे मनी एंगल की जांच करेगी। दूध का दूध पानी का पानी होगा कि कौन एक्चुअली इस केस में गिल्टी है। उसके लिए ईडी जो स्पेशलाइज्ड एजेंसी होती है मनी लॉन्ड्रिंग की, मनी ऑफेंसेस की, वो घुसेगी। केस क्या था आप सब जानते हैं। आठ अक्टूबर को सडनली एक केस सामने आया कि रिपब्लिक टीवी TRP मैनिपुलेशन करता है। बाद में एफआईआर सामने आई जिसमें रिपब्लिक टीवी का नाम ही नहीं था, India Today का नाम था। रिपोर्ट आई हंसा की, जो ये एजेंसी है जो इससे डील करती थी मेजरमेंट की। TRP क्या है अब आप सब जान चुके हैं कि एक रेटिंग डिवाइस होता है कि कौन किस चैनल को कितना देखता है। यूट्यूब पे जैसे दिख जाता है कितने लोग देख रहे हैं, नहीं देख रहे हैं, वैसे भी कोई कॉन्सेप्ट नहीं होता। चैनल्स को कौन कितना लोग देख रहे हैं ये मेजर करता है। तो बात सामने आई कि इस मेजरमेंट में कुछ उन्नीस इक्कीस है, वो एक ऑनगोइंग केस हो गया। फिर डेवलपमेंट क्या हुई, यूपी पुलिस ने भी केस दर्ज किया, क्योंकि अगर TRP में मैनिपुलेशन है तो फिर तो वो ऑल इंडिया मैनिपुलेशन, किसी भी एक स्टेट की मैनिपुलेशन नहीं हो सकती ना, क्योंकि अगर किसी की TRP तमिलनाडु में बढ़ रही है, किसी की यूपी में बढ़ रही है, आपकी TRP रेटिंग तो ऑल इंडिया होती है। वो केस चला गया सीबीआई को, पर वो सेपरेट केस था। यहां पे ईडी ने बेसिक एफआईआर के ऊपर एक अपना केस दर्ज करा है। अब ईडी तो सबके ऊपर जाएगी, बहुत सारी बातें बाहर आएंगी और दूध का दूध पानी का पानी हो जाता है। तो अर्नब का एक एम्प्लॉय वीपी आज भी जेल में गए, दुखद बात है। पर अब मुझे ये लगता है कि ईडी के साथ जब इन्वेस्टिगेशन होगी पूरा सच और साफ सामने आ जाएगा। और टाइम लगता है कई बारी, पर सच हमेशा सामने आता है।
आठ अक्टूबर के बाद अब जाके नवंबर में, वो भी 20-21 नवंबर को जाके ईडी घुसा है इसके अंदर, तो टाइम तो बहुत लगा है, पर अब ये होगा। दूसरी बात, ये मैं अपना व्यक्तिगत रूप दे रहा हूँ, पर्सनल ओपिनियन दे रहा हूँ, मुझे नहीं लगता TRP इशू कोई इतना बड़ा इशू है। Actually that is my personal opinion, क्योंकि आ, मैंने तब भी कहा था जब आ, ये एलिगेशंस आई थी, आज जब ईडी जा रहा है और कल को किसी और चैनल पे भी एलिगेशंस आ सकती हैं और प्रूफ्स भी आ सकते हैं, एफआईआर में एक चैनल नेम्ड है ही है जैसे आप जानते हैं कि एडवर्टाइजर्स बहुत समझदार होते हैं, बहुत इंटेलिजेंट होते हैं, वो किसी एक पैरामीटर पे एड्स नहीं देते, स्पेशली TRP जिस पे पहले भी सवाल उठाए जा चुके हैं कि मैनिपुलेटेड है। एनडीटीवी के प्रणॉय रॉय ने तो बहुत पहले ही कहा था कि इतने सालों से मैनिपुलेशन चल रही हैं, तो ये इंडस्ट्री में सब जानते हैं कि ये मेजरमेंट यूनिट कोई बहुत एग्जैक्ट या प्रिसाइज या अच्छा नहीं है, बहुत सारे फैक्टर्स देखते होंगे तब ऐड देते होंगे। पर अगर इन्वेस्टिगेशन होनी है और इतनी सीरियस होनी है कि लोग अरेस्ट भी हो रहे हैं, तो बहुत अच्छी बात है कि ईडी आ गई है। जो ऑनेस्ट है उसका नाम साफ होना चाहिए, जो गिल्टी है उसको सजा होनी चाहिए। और ये मुझे लगता है ईडी के आने से, क्योंकि वो स्पेशलाइज्ड एजेंसी है मनी इश्यूज की, वो बहुत अच्छा होगा। और सबसे इंपॉर्टेंट बात, हंसा, हंसा जिसकी कंप्लेंट पे ये केस बेस्ड है, वो हाई कोर्ट जा चुका है रिट पिटीशन में, और वो हाई कोर्ट जाके बोल चुका है कि ये केस को सीबीआई को ट्रांसफर कर देना चाहिए। तो कंप्लेनेंट कह रहा है सीबीआई को ट्रांसफर कर दो, यूपी में हो गया है, यहाँ पे ईडी आ गई है, तो बहुत हैरानगी नहीं होगी कि जल्दी टेक्निकल इश्यूज बहुत आएंगे, और मैं उनकी डेप्थ में नहीं जा रहा हूं क्योंकि आप लोग मोटी बात समझना चाहते हैं, पर टेक्निकल इश्यूज के बाद हो सकता है ये पूरा केस ही सीबीआई को जाए। ईडी तो आ ही चुकी है, और अब ईडी की जो इन्वेस्टिगेशन होगी, मुंबई पुलिस की इन्वेस्टिगेशन होगी, वो दोनों मैच करती है, मैच नहीं करती, कोरिलेट करती है, कोरिलेट नहीं करती, ये सारी बातें सामने आएंगी। पर ये अच्छा होगा कि स्पेशलाइज्ड एजेंसी के साथ अब सारी बातें सामने आएंगी और कुछ छुपेगा नहीं। और मीडिया वाले, मैं बहुत देर से कह रहा था कि एक न्यूरमबर्ग में मैंने लाइन आपको पहले भी बताई हुई है, मीडिया बहुत बारी बोलती है हमारी फ्रीडम स्टेट गवर्नमेंट से या सेंट्रल गवर्नमेंट से बचनी चाहिए, और कुछ मीडिया बहुत खुश हुई थी जब अर्नब पे केस हुआ था, और मैंने तब भी कहा था दैट न्यूरमबर्ग आप जानते हैं क्या था, जहां पे मैं वो बात बोलना भी नहीं चाहता, आपको पता है कि क्या हुआ था वर्ल्ड वॉर टू के अंदर और सब कुछ क्या हुआ था, और उसकी वहां पे ट्रायल्स हुई थी। और वो एक डिक्लेरेशन मैं बहुत बार बता चुका हूं। First they came for socialist, then they came for communist, then they came for trade unionist, then they came for Jews. और मैं कभी नहीं बोला क्योंकि वो मेरे लिए नहीं थे, राइट? मैं अपनी मेमोरी से डाल रहा हूं ये लाइन क्या थी, पर मैं अभी आपको मेमोरी की जगह एग्जैक्ट लाइन बता देता हूं क्योंकि ऑडियंसेस हैं। बेसिक इस बात का क्या मतलब होता है कि अगर आप फ्रीडम्स की मायने करते हैं तो सबकी फ्रीडम्स के लिए बोलिए। हाँ जी, ये लाइन थी, first they came for socialists. जब आपको पता है जर्मनी में हिटलर ने क्या किया था। First they came for socialist, I did not speak out because I was not a socialist. कि मुझे लगा कि अरे सोशलिस्ट तंग हो रहे हैं, मैं सोशलिस्ट थोड़ी ना हूं, मैं क्यों बोलूं। Then they came from trade unionist, I did not speak out because I was not a trade unionist. फिर वो ट्रेड यूनियन के लिए आए, मैं ट्रेड यूनियन में नहीं था तो मैं क्यों बोलूं। Then they came for Jews, I did not speak out because I was not a Jew. And history गवाह है कि कितना गलत हुआ था जूस के साथ। और लास्ट लाइन सबसे इंपॉर्टेंट जो लेसन है, then they came for me and there was no one left to speak for me. इसका लॉन्गर वर्जन कम्युनिस्ट, सोशलिस्ट सब कुछ डालता है जो मैं पहले बोल रहा था, पर ये शॉर्ट वर्जन है। तो अब मीडिया के ईडी पूरे मीडिया की बुक्स ऑफ अकाउंट्स देखेगी, सब कुछ देखेगी, इन्वेस्टिगेशन का जो हिस्सा होता है। और अब कोई मीडिया फ्रीडम के लिए बोल नहीं पाएगा, क्योंकि एनडीटीवी के समय तो जब इतने बड़े-बड़े केसेस थे और एनडीटीवी की इन्वेस्टिगेशन हो रही थी, तो ये मीडिया फ्रीडम के लिए प्रेस क्लब में मीटिंग्स कर दी गई थी एनडीटीवी के लिए। अर्नब के लिए कोई मीडिया नहीं बोली थी, पर अब कोई बोल भी नहीं पाएगी क्योंकि आप सबको इन्वेस्टिगेशन चाहिए थी तो ईडी इन्वेस्टिगेट करेगी। और जैसा मैंने कहा, टाइम लगता है पर सच हमेशा बाहर आता है। इस केस में भी सच बाहर आ रहा है और पूरा सच आएगा बाहर।